Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज को, साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज मिलते रहे। तो आइए शुरू करते हैं। सामान्य विज्ञान टॉप 50 gk bank railway SSC भाग सेवन। तो आइए शुरू करते हैं सामान्य विज्ञान का और लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ ही बेल आइकन को दबा लें। तो सामान्य विज्ञान का पहला क्वेश्चन ये है, कार्य का मात्रक क्या होता है? तो कार्य का मात्रक जूल होता है। कार्य का मात्रक। प्रकाश वर्ष इकाई है किस चीज़ की? तो आपको ऑप्शन एग्जाम में रहेगा चार चार ऑप्शन ना, जैसे दूरी है, समय है, द्रव्यमान है, प्रकाश तीव्रता। तो आपका सही उत्तर है दूरी की। एम्पियर मात्रक है किसका? प्रकाश तीव्रता का, विद्युत आवेश का, विद्युत धारा का, चुंबकीय क्षेत्र का। तो सही उत्तर है विद्युत धारा का। निम्नलिखित में से समय का मात्रक कौन नहीं है? देखिए, अधिवर्ष, प्रकाश वर्ष, चंद्रमा और इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर क्या होगा? चंद्रमा। ये समय का मात्रक नहीं है। पार्सेक इकाई है किस चीज़ की? तो ऑप्शन है दूरी की, समय की, प्रकाश की चमक की और चुंबकीय बल की। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? पार्सेक जो है दूरी की इकाई है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई है, अश्वशक्ति शक्ति की इकाई है, समुद्री मील दूरी की इकाई है और सेल्सियस उष्मा की इकाई है। तो कौन सुमेलित नहीं है? तो आपका क्या हो जाएगा आंसर? D number. बढ़ते हैं आगे। ल्यूमेन, ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ल्यूमेन जो है ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। ल्यूमेन, ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का किसका मात्रक था? ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। ठीक है, चलिए। पास्कल इकाई है दाब की। पास्कल जो है दाब की इकाई है। चार चार ऑप्शन आते हैं एग्जाम में, वहीं से मैंने लिया है। सारे एग्जाम में कहीं ना कहीं आरबीआई पूछे गए हैं, आप देखिए। तो आप ऑप्शन को भी ध्यान रखिएगा। मैं आपको आंसर बता रहा हूँ। कैंडिला मात्रक है ज्योति तीव्रता की। यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक है और ऑप्शन दिया रहेगा dyne centimetre, newton per metre, newton metre square, metre square per second. तो क्या हो जाएगा? Newton metre per square, newton per metre square. निम्नलिखित युग्मों में से किन भौतिक राशियों के समान विमीय सूत्र नहीं है? तो आई आवेग एवं संवेग का विमीय समान है, भार बल का है, कार्य का, लेकिन बल एवं दाब का नहीं है। तो सही उत्तर हुआ बल एवं दाब। अदिश राशि है। अब देखिए चार इसमें ऑप्शन दिया गया है, क्या क्या है? ऊर्जा दिया गया है, संवेग, बलागुण और उपयुक्त सभी। इसमें से अदिश क्या है? ऊर्जा है। निम्नलिखित में से सदिश राशि कौन सा है? तो चार ऑप्शन है, वेग, द्रव्यमान, समय, लंबाई। तो इसका सदिश कौन सा हो जाएगा? वेग। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो चार ऑप्शन है, वेग, त्वरण, द्रव्यमान और बल। और इसका सही उत्तर है द्रव्यमान।
शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का क्या होता है? समान त्वरण होता है। जब दो केजी वाले द्रव्यमान पर पाँच न्यूटन का बल लगाया जाता है तो उत्पन्न होने वाला त्वरण कितना होगा? 2.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता है जब तक उस पर कोई बाह्य बल न सक्रिय हो। यह न्यूटन का गति का प्रथम नियम है। रॉकेट संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। आपको ये आंसर एकदम याद रखना है। अश्व शक्ति, अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अवरोही के गिरने की आशंका होती क्यों? विराम विश्राम जड़त्व के कारण। चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं। इसका कारण क्या है? न्यूटन का पहला गति नियम। बल का गुणनफल है द्रव्यमान और त्वरण का। शरीर का वजन ध्रुवों पर सबसे ज़्यादा होता है, याद रखना है। ये सारे पूछे गए हैं। किसी मनुष्य का भार पृथ्वी पर यदि 600 न्यूटन है तो हम चंद्रमा पर उसका भार क्या क्या होगा? 100 न्यूटन हो जाएगा। वन बाई सिक्स कम हो जाएगा, फिर वन बाई सिक्स पार्ट हो जाएगा उसका। पृथ्वी की सतह पर किसी का भार 29.4 न्यूटन है तो उसका द्रव्यमान कितना है? उसका द्रव्यमान होगा थ्री के जी। एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है, क्योंकि क्योंकि चंद्रमा तल पर गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना में अल्प, क्योंकि चंद्रमा तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी की तुलना में अत्यल्प है, मतलब कम है। एक किलोग्राम राशि का वजन है 9.8 न्यूटन। जड़त्व आघूर्ण व कोणीय त्वरण का गुणनफल होता है टॉर्क। जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री सेंटीग्रेड से गिराकर 3 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया जाए तो आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा। एक बीकर में पानी पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाएगी तो बीकर में पानी का तल उतना ही रहेगा। जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, क्योंकि पानी जमने पर फैलता है, इसलिए ऐसा होता है। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। तो आपको ये सब याद रखना है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है तब जहाज थोड़ा ऊपर आएगा। लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है? लोहे का घनत्व पानी से अधिक है और तथा पारे से कम।
पानी का घनत्व अधिकतम होता है चार डिग्री सेंटीग्रेड पे। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा उसका घनत्व। समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? तो वन बाई टेन भाग। बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है। हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है वायु दाब में कमी के कारण। ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे तापमान पर क्यों उबलने लगता है? क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है, अतः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। वायु वायु दाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट तूफान का संकेत देता है। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्योंकि अधिक दाब पर पानी अधिक तापक्रम पर उबलने लगता है। हाइड्रोजन से भरा रबर का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि वायु दाब घट जाता है। सूरज में निरंतर ऊर्जा का सृजन किस कारण से होता है? तो नाभिकीय संलयन के कारण। चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? तो स्थितिज ऊर्जा होती है। जब हम रबर के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है। ऐसा पदार्थ में पाया जाता है स्थितिज ऊर्जा। निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? तो खींचा हुआ धनुष में नहीं है और चली हुई गोली में है, चलता सोना में है, बहता हुआ पानी में है, खींचा हुआ धनुष में गतिज ऊर्जा नहीं है। जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव न तो सृजित किया जा सकता है न ही विनाश? ऊर्जा संरक्षण का नियम। और इसी के साथ samanya vigyan टॉप 50 जी के भाग सेवन यहीं खत्म होता है। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, जहां आपको फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के लिंक मिलेंगे, जिस पर क्लिक करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप यूट्यूब पर डायरेक्ट Examdwar सर्च करके भी आ सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे चैनल के अदर वीडियोज़ के लिंक आपको मिल जाएंगे, जैसे current affairs, daily current affairs, reasoning, math, matrix, GK और gk ट्रिक्स के वीडियोज़। तो हमारे वीडियोज़ देखिए, वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दोस्तों को बताइए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन डेली मिलते रहे। इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।